दिवाली एक ऐसा पर्व है जिस दिन सबसे ज्यादा Vashikaran की साधनाएं होती हैं, सबसे ज्यादा अधिक तंत्र मंत्र किया जाता है, सबसे ज्यादा अधिक टोटके किए जाते हैं, क्योंकि दिवाली की रात एक तंत्रोक्त रात होती है। दिया जलाना भी एक प्रकार का totka ही होता है और यही वजह है कि इस दिन सबसे अधिक तंत्र मंत्र की क्रिया भी इसलिए की जाती है क्योंकि इस दिन करी हुई हर एक चीज सफल बनती है। और आज हम आपको Vashikaran करना सिखाएंगे जिससे दिवाली की रात किसी को भी आप अपने वश में कर पाएंगे, चाहे आपका प्रेम हो, पत्नी हो, पति हो। देखिए, प्यार की तो सबको ही जरूरत होती है। प्यार बिना जीना ही बेकार है। एक पशु हो या पेड़ या पौधा, हर कोई प्यार चाहता है आगे बढ़ने के लिए। प्यार से ही तो सफलता मिलती है और Vashikaran का इस्तेमाल करके आप प्यार को और प्रगाढ़ कर सकते हैं। दिवाली की तंत्रोक्त रात्रि पर Vashikaran से आप अपने प्रेम में सफलता पा सकते हैं। अगर आप एक पत्नी हैं तो पत्नी केवल क्या चाहती है? वह पति का सुख ही पाना चाहती है। जब उसे पति का सुख नहीं मिलता तो वह उदास रहती है, जिससे उसका मन टूटने लगता है और वह हमेशा परेशान जैसी हो जाती है। इसी प्रकार अगर जिससे भी आप प्रेम करते हो तो दिवाली पर कुछ जड़ी बूटी की सहायता से आप अपना प्रेम पा सकते हो। तो आइए फिर शुरू करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा, जिससे इसी प्रकार की खास जानकारी आपको मिलती रहेगी। दोस्तों, जड़ी बूटी में साक्षात अदृश्य शक्तियों का वास होता है। ये जड़ी बूटी के माध्यम से पहले के जमाने के लोग गायब तक हो जाया करते थे, असाध्य रोग मिनटों में मिटा दिया करते थे, बल्कि अपने मृत परिजनों को जीवित कर लिया करते थे। यही है बस जड़ी बूटी की शक्ति। आपने रामायण में जाना होगा कि श्री राम ने कैसे तंत्र की सहायता से अपने भ्राता लक्ष्मण जी को प्राण वापस ला दिए थे, क्योंकि तंत्र के माध्यम से कुछ भी किया जा सकता है। श्री राम के गुरु ने उन्हें तंत्र सिखाया था, जिससे वह भी असाध्य शक्तियों के स्वामी दे। हनुमान जी खुद अष्ट सिद्धियों के स्वामी थे, तभी वह उड़ पाते थे और एक छलांग में उन्होंने लंका पार कर दी थी, क्योंकि मंत्र और तंत्र की शक्ति के सामने सब कुछ फीका सा है। तंत्र के माध्यम से किसी को भी अपना बनाया जा सकता है और दिवाली के बहुत सारे तांत्रिक टोटके हम आपको बताएंगे, इसलिए जानकारी मजे से सुनिएगा। धन वृद्धि के लिए कुछ ऐसे ही शक्तिशाली टोटके हैं जिन्हें केवल विशेष अवसरों पर ही किया जाता है। ऐसे ही कुछ हैं जो विशेष तौर पर दिवाली के दिन ही किए जाते हैं। मान्यता है कि देवी लक्ष्मी इनसे अत्यंत प्रसन्न होती हैं और जातक को धन धान्य का आशीर्वाद देती हैं।
तो आइए दिवाली के दिन किए जाने वाले इन शक्तिशाली टोटकों के बारे में विस्तार से जानते हैं। सबसे पहला है, दिवाली अमावस्या के दिन पड़ती है, इसलिए इस दिन सुबह सवेरे पीपल के पेड़ में जल जरूर दें। इससे शनि ग्रह संबंधित सभी दोष तो खत्म होते ही हैं, साथ ही काल सर्प दोष भी खत्म हो जाता है। ध्यान रखें कि पीपल में सुबह सवेरे जल चढ़ाने के बाद देर रात सरसों तेल का दीपक जलाना न भूलें। दीपक रखने के बाद चुपचाप अपने घर लौट जाएं। गलती से भी पीछे मुड़कर न देखें। ऐसा करने से व्यक्ति को वर्ष भर धन धान्य की प्राप्ति होती है, उसके सारे शत्रु मिट जाते हैं और ऐसा व्यक्ति प्रेम से जिसकी ओर देखे तो उसे अपना बिना लेता है। दूसरा है, दिवाली के दिन विधि विधान से मां लक्ष्मी की पूजा करने के बाद घर के सभी कमरों में शंख और घंटी बजाएं। मान्यता है कि ऐसा करने से जातक और परिवार के सभी सदस्यों के जीवन से दरिद्रता का नाश हो जाता है, साथ ही देवी लक्ष्मी का भी आगमन होता है। इसके अलावा दिवाली के दिन प्रथम पूज्य श्री गणेश को दूर्वा जरूर अर्पित करें। मान्यता है कि गणेश जी को दूर्वा की 21 गांठ चढ़ाने से उनकी कृपा प्राप्त होती है। जीवन में सुख समृद्धि की कमी नहीं होती। तीसरा totka है, दिवाली के दिन देवी लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए यह totka काफी पुराना है, लेकिन मान्यता है कि इसे करने से जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होती। इसलिए दिवाली के दिन एक नई झाड़ू जरूर खरीदें। झाड़ू लाने के बाद उसकी पूजा करके पूरे घर की सफाई करें और झाड़ू को छिपा कर रख दें। ऐसा करने से मां लक्ष्मी की कृपा मिलती है। चौथा totka है, धन वृद्धि के लिए दिवाली के दिन होने वाली लक्ष्मी पूजा में एक या फिर दो हल्दी की गांठ रखें। लक्ष्मी पूजा संपन्न होने के बाद हल्दी की गांठ को घर में वहां रखें जहां पर आप अपने रुपए पैसे रखते हो। ऐसा करने से धन में बरकत बढ़ने लगती है। पांचवा totka है, दिवाली के दिन कुल देवता और धन की देवी मां लक्ष्मी की पूजा विधि विधान से करें। इसके बाद पीली कौड़ियों का totka करना न भूलें। इससे देवी लक्ष्मी अत्यंत शीघ्र प्रसन्न होती हैं। इसके लिए लक्ष्मी पूजा में पीले रंग की कौड़ियां रखें। मान्यता है कि इस उपाय से जातक की धन संबंधी सारी परेशानियां हमेशा के लिए खत्म हो जाती हैं। साथ ही रुका हुआ धन भी वापस मिल जाता है। अब दोस्तों, हम आपको बताने जा रहे हैं vashikaran के बारे में, जिससे किसी को भी अपने वश में आप कर सकते हैं। दिवाली के दिन अगर 5 चावल के दाने लेकर जिस व्यक्ति को अपने वश में करना हो उसके ऊपर से 50 बार उतार कर बिना पानी वाले कुएं में अगर फेंक कर ये बोल दिया जाए कि अब तुम आज से मुझसे बंध चुके हो, तो इससे वो व्यक्ति ताउम्र आपसे प्रेम में बंध जाएगा और कभी आपसे धोखा करके भाग नहीं पाएगा। कितने लड़के ऐसा ही करते हैं कि लड़कियों का इस्तेमाल करके उन्हें छोड़ देते हैं, यूं ही मरने और तड़पने के लिए। पर इस उपाय को करके आप उसे अपने साथ बांध लेना, Vashikaran का दूसरा उपाय है कि दिवाली के दिन छह इलायची दिवाली के दिन अपनी बगल में दबा के रखे, बस एक घंटे के लिए। और जिस व्यक्ति को अपने मोहन पाश में बांधना हो, जिस व्यक्ति को अपनी ओर आकर्षित करना हो, या फिर जिसे आप यूं चाहते हैं कि ये बस मेरे बारे में ही सोचता रहे, तो आप उस व्यक्ति को ये इलायची मिठाई में डालकर या फिर दूध में या फिर चाय में डालकर खिला देना। ऐसा करने से वो आपके मोहन पाश में बांध जाता है। अर्थात मोहन पाश का अर्थ होता है कि आपसे ही बस मोहित होते रहना, आपकी ओर बस सोचते रहना और आपके प्रेम में विलीन हो जाना। यही मोहन पाश कहलाता है। ये एक तांत्रिक क्रिया है, इसे मिसयूज मत कीजिएगा बस। अब आगे और भी Vashikaran के महाप्रयोग हम आपको बताएंगे। Vashikaran दिवाली की रात्रि पर बहुत तेजी से काम करता है। इसके लिए आप 108 लहसुन की काली ले लीजिएगा, सिंदूर, चावल, हल्दी और कनेर के फूल के पीले वाले पुष्प आप ले लीजिएगा। कनेर के फूल आपको 20 की संख्या में लेने हैं। ये पुष्प आसानी से आपको मिल जाएंगे कहीं भी फुटपाथ पे लगे हुए। बस इन्हें आप तोड़कर ले आइएगा। 20 की संख्या में ये आपको ले लेने हैं और इन सब चीज़ों को मिक्स करके एक गाढ़ा सा पेस्ट तैयार कर लेना है। ये गाढ़ा पेस्ट आपको लहसुन, सिंदूर, चावल, हल्दी और कनेर के पुष्प इस्तेमाल करते हुए एक गाढ़ा पेस्ट बना लेना है। पेस्ट किसी भी चीज़ की सहायता से आपको बना लेना है। गंगा जल का इस्तेमाल और कच्चे दूध का इस्तेमाल आपको कर लेना है। फिर इस पेस्ट से एक कागज पर उस व्यक्ति का नाम लिखना है जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं। बस उसका नाम लिखने के पश्चात आप जो भी उसे आदेश देना चाहते हैं वह भी आपको उस कागज पर ही लिख देना है। सब करने के पश्चात जो बचा हुआ पेस्ट है उसे कागज में ही रख देना है और कागज को अच्छे से फोल्ड करके ऊपर से धागा आपको बांध देना है। लाल धागे का ही इस्तेमाल आप करना बस। और इस चीज को ले जाकर पीपल वृक्ष की छाया में इसे दबा देना है। ऐसा करने से Vashikaran का पाश ऐसा बनता है कि सामने वाला पूर्ण रूप से आपके वश में हो जाएगा। ये संपूर्ण कार्य दिवाली के दिन ही आपको करना है या फिर धनतेरस से लेकर दिवाली तक कभी भी आप ये प्रयोग कर सकते हैं। इससे पूर्ण Vashikaran सामने वाले व्यक्ति पर हो जाता है। इस वीडियो को दूसरे लोगों के साथ अवश्य शेयर कीजिएगा। धन्यवाद। ओम नमः शिवाय। हर हर महादेव।